हाली में कुछ दिन पहले NTA के तरफ से आपका NEET 2024 का एक्जाम जो हब आपका कंड़क्ट कराए गया था और उसमें भी बहुत बड़े अस्तरप यहां पर जो आपके चीटिंग हो और यहां पर जो आपके पेपर लिग था तो वो यहां पर आपका हुआ था लेकिन उसके बाद भी जो आपके NTA हैं उनके तरफ से यहां पर साब तवर पे मना कर दिया गया है तो उसमें starting में जो आपके संस्था है उनके तरफ से direct आपका मना कर दिया गया था कि नहीं इसमें किसी भी तरीके का आपका paper leak जो है पपका नहीं गया है बाद में अभेर्थियों के तरफ से यहाँ पर आंदोलन करने के बाद जो भी आपका paper था तो उसको यहाँ पर निरस्त कि जो आपके रटवाए गये थे तो उसमें यहाँ पर हुबहु जो आपका official जो आपका paper था उससे यहाँ पर जो है पका मिल गया और इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो आपका हाली में BPSC TRD 3rd का paper leak हुआ है तो यहाँ पर जो बेटा है वो paper leak मामले में वो यहाँ पर jail में जो बाफ है और यहाँ पर नीट का जो आपका paper leak हुआ है तो उसमें यहाँ पर जो है वो यहाँ पर mastermind है और यहाँ आपका मामला बिहार का जो आपका पटना है वहां का है आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अभेरत्य हैं उनके तरफ से यहाँ पर बयान Missouri pastga दिया गया है है उनके तरफ से यहाँ पर उज्जैन पुलिस के यहाँ पर स्वयोग से यहाँ पर जो मुख्य आरोपी था जो यहाँ पर डाक्टर सीव था तो उसके साहित यहाँ पर पांच लोग को यहाँ पर पकड़ा गया था जिनका यहाँ पर टोटल समध जो आपका BPSC TRE 3 का पेपर गये हैं और वो लोग यहाँ पर जेल में हैं लेकिन उसके बाद भी जो भी उनके गिरोह के अन्य साथी हैं उनको यहाँ पर थोड़ा सा भी जो है किसी भी तरीके का डर नहीं है और जैसे ही आपका अगला एक्जाम हो रहा है उसमें यहाँ पर तुरंत यह लोग जो पेप दिया जाता था लेकिन अब यहाँ पर आपका नया जो तरीका आगया है वो यहाँ पर आपके आंसर की रटवाने को लेकर आगया है कि पहले ही आप यहाँ पर आंसर की रट लिजे फिर उसके बाद आप यहाँ पर पेपर जो है उनके उपर आपका सवाल उड़ता है कि कि इसमें वो लोग यहाँ पर पेपर लिख यहाँ पर कराने वाले हैं उसके बाद भी जो NTA है वो यहाँ पर बिल्कुल कुछ भी जो इस चीज का ध्यान नहीं देती है और उनके तरफ से जो आपका नीट 2024 का एकजाम है उसी तरीके से बिना कुछ सुरच्छा के या फिर बि लिख हुआ है और जो आपके आंसर की है वो यहाँ पर आपका रटवाया गया है अब इसमें सबसे बड़ी बात जो आपका BPSC TRE 3 का री एकजाम है उसको लेकर है क्योंकि अभी भी आप देखेंगे अभी हाली में आपका TRE 3 का पेपर लिख हुआ और फिर उसके बाद हाल यहाँ पर आपका जो नीट का एकजाम है वो यहाँ पर आपका लिखवा कोई डर यहाँ पर नहीं है उसके बाद भी BPSC के तरफ से आपका एकजाम डेट दे दिया गया है 10 और 11 जून 2024 को TRE 3 का री एकजाम होगा उसके साथ ही जो अन्य वर के जो सिचक है सभी वर के सिचक यहाँ पर कहीं आपका लिख जो है पापका न हो जाए तो एक कहीं न कहीं BPSC को जो है वो समझेना चाहिए और निशी तरफ पर यहाँ पर इस चीज को लेकर ध्यान दे रहे होंगे और यदि नहीं ध्यान देंगे तो फिर इसी तरीके से जो आपका आमसर की है वो यहाँ और आपका जो है उरट वाए जाएगा